Cricket is a game of specialists, batsmen who can destroy bowling attacks and bowlers who can demolish a batsman lineup. But there's a rare breed of players who do both और इन्हीं प्लेयर्स को हम कहते हैं all-rounders. They are the true backbone of any team, जो बैटिंग भी करते हैं और बॉलिंग भी। हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऐसे कुछ ग्रेटेस्ट ऑलराउंडर्स के बारे में जो cricket की हिस्ट्री में अमर हो गए। तो चलिए शुरू करते हैं। cricket की हिस्ट्री में कुछ प्लेयर्स ने ऐसे काम किए हैं जो आज भी याद किए जाते हैं। उन्होंने बॉल और बैट के साथ ऑपोजिशन को हर तरफ से प्रेशराइज किया और अपनी टीम को मैच जिताने में मदद दी। सबसे पहले बात करते हैं एक ऐसे प्लेयर की जिनका नाम आते ही दुश्मन टीम्स थोड़ा डर जाती है। पहले पर आते हैं सर गारफील्ड सोबर्स, एक ऐसे ऑलराउंडर जो हर फॉर्मेट में लेजेंड्स कहलाते हैं। सोबर्स ने अपनी बैटिंग के साथ बॉलिंग भी कमाल के की थी। उन्होंने 93 टेस्ट मैचेस खेले और ऑलमोस्ट 8000 रन बनाए विद एन एवरेज ऑफ 57। सिर्फ इतना ही नहीं, सोबर्स ने 235 विकेट्स भी लिए हैं अपनी बॉलिंग के कमाल दिखाकर। इमेजिन एक प्लेयर जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में इतना कंसिस्टेंट हो, तो इसके बाद एक टीम को और क्या ही चाहिए होगा। सोबर्स का एक यूनिक एस्पेक्ट था उनकी वर्सेटिलिटी। वो पेस से लेकर स्पिन बॉलिंग तक सब कुछ करा सकते थे और उनकी बैटिंग तो क्या ही कहना। सबसे यादगार मोमेंट था जब उन्होंने 1968 में एक ओवर में छह छक्के मारे थे, जो एक टेस्ट मैच का हिस्टोरिक मोमेंट बन गया, जिसके बाद से वो टेस्ट मैच में एक खतरनाक प्लेयर के रूप में दिखने लगे थे, क्योंकि जिस हिसाब की गेंदबाजी और बल्लेबाजी वो किया करते थे, सामने वाले टीम उनसे हद से ज़्यादा डरा करती थी, जिसका फायदा वो उठाया करते थे और अपनी टीम को जीत भी दिलाते थे। दूसरे पर आता है कपिल देव, एक ऐसे लेजेंड जो अपनी फिटनेस और एथलीज्म के लिए जाने जाते हैं। कपिल देव ने इंडिया को वो दिया जो किसी ने सोचा भी नहीं था। 1983 का वर्ल्ड कप सबको तो याद ही होगा। उन्होंने अपनी ऑलराउंड एबिलिटी से दुनिया को दिखाया कि एक इंडियन क्रिकेटर भी दुनिया के बेस्ट ऑलराउंडर में से बन सकता है। कपिल बाजी ने 131 टेस्ट मैचेस खेले और उसमें बावन रन बनाए थे, बट बॉलिंग में उनका असली जादू था। उन्होंने टेस्ट में 434 विकेट्स लिए। उन्होंने इंडिया के लिए सबसे पहले 400 विकेट्स का माइलस्टोन अचीव किया, जो कि अपने आप में ही एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। कपिल देव जिस हिसाब से गेंदबाजी किया करते थे, सामने वाले बल्लेबाज उनसे थर थर कांपा करते थे, क्योंकि जितनी उनकी हाइट थी उस हिसाब से वो बहुत ही ज़्यादा ऊंची ऊंची बाउंसेस डाला करते थे और उस समय बल्लेबाज हेलमेट पहन के भी नहीं खेला करते थे, जिसकी वजह से इनकी गेंद से और भी ज़्यादा डर लगा करता था। और कपिल देव की गेंदबाजी में स्पीड और स्विंग दोनों हुआ करती थी, जिससे इनकी गेंद को समझना थोड़ा सा ज़्यादा ही कठिन हो जाया करता था। 1983 वर्ल्ड कप में उनका 175 का आइकॉनिक इनिंग सबको याद ही होगा। कपिल देव ने बैटिंग, बॉलिंग और लीडरशिप तीनों को बैलेंस करते हुए अपनी टीम को वर्ल्ड चैंपियन बनाया था। तीसरे पे आते हैं जैक कैलिस, जो कि मॉडर्न डे cricket में भी ऑलराउंडर्स का परफेक्ट एग्जाम्पल है। जैक कैलिस को मॉडर्न डे cricket का सबसे कंप्लीट प्लेयर माना जाता है। उन्होंने साउथ अफ्रीका के लिए एक टेस्ट मैचेस खेले हैं, जिसमें उन्होंने तेरह हजार से भी ज्यादा रन बनाए हैं विद एन एवरेज ऑफ पचपन।
But that's not all उन्होंने 292 विकेट्स भी लिए अपनी एक्यूरेट सीम बॉलिंग से। अपने समय में जैक कैलिस भी बड़ी खतरनाक गेंदबाजी किया करते थे। जिस हिसाब की गेंदबाजी और पेस वो डाला करते थे तो सामने वाले बल्लेबाज उनके सामने आने से घबराया भी करते थे। उनको फेस करने से पहले चार बार सोचा करते थे, क्योंकि जिस हिसाब के बाउंसर्स वो डाला करते थे, हर एक बैट्समैन उनकी बॉल नहीं समझ पाता था, जिसका फ़ायदा क्रिस गेल को बहुत ही ज़्यादा होता था और इसी के फ़ायदे से वो अपनी टीम को भी जीत दिलाते थे। और सिर्फ़ बॉलिंग ही नहीं, कैलिस की बैटिंग इतनी सॉलिड थी कि उनको साउथ अफ्रीका का वॉल कहा जाता था। वो एक इनिंग को संभालते भी थे और जब ज़रूरत पड़ती तो अपोजिशन को अटैक करते। Kallis was a true match winner with both bat and ball. South Africa को जब भी ज़रूरत पड़ती तो जैक कैलिस अपने बल्ले या गेंद दोनों से ही मदद किया करते थे। जितनी वो परफेक्ट वो अपनी बॉलिंग में किया करते थे, उतने ही परफेक्ट बैट्समैन भी थे वो। इसीलिए आज भी जैक कैलिस के कई ऐसे रिकॉर्ड्स हैं जो बाकी के ऑलराउंडर अभी तक नहीं तोड़ पाए हैं। चौथे पे आते हैं सर एम बोथम, जिन्होंने अपनी एग्रेसिव स्टाइल से cricket को रिडिफाइन किया। बोथम इंग्लैंड cricket का एक ऐसा नाम है जो एग्रेशन और पैशन का सिंबल है। उन्होंने टेस्ट cricket में बावन रन बनाए और तीन सौ चौरासी विकेट भी लिए। बोथम अपनी अटैकिंग cricket के लिए फ़ेमस थे, स्पेशली जब उन्होंने एशेज सीरीज़ में मैच विनिंग परफॉर्मेंस दी थी। अपने समय में वो भी एक बड़े खतरनाक बल्लेबाज और गेंदबाज हुआ करते थे। वो जिस हिसाब के ऑलराउंडर थे, जल्दी से उनके सामने बल्लेबाज बैटिंग करने नहीं आना चाहते थे और गेंदबाज की भी यही हालत हुआ करती थी। जैसे आज के समय में हम लोग एग्रेशन के लिए विराट कोहली को जानते हैं, उस समय में बोथम को ही सब लोग एग्रेशन और पैशन के लिए जाना करते थे। 1981 एशेज सीरीज़ का वो अनफॉरगेटेबल मोमेंट जो बेथम ने एक इम्पॉसिबल सिचुएशन से मैच जिताने में इंग्लैंड की मदद की। दैट्स वाई एशेज सीरीज़ को आज भी बोथम एशेज सीरीज़ कहा जाता है। और पांचवें पे आते हैं imran khan, पाकिस्तान के सबसे बड़े क्रिकेटर में से एक। एक फिनोमिनल ऑलराउंडर होने के साथ साथ एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कैप्टन भी थे। 1992 का वर्ल्ड कप जीतना इनकी लीडरशिप का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। imran khan ने 88 टेस्ट मैचेस खेले, जिसमें उन्होंने अड़तीस रन बनाए और तीन सौ बासठ विकेट्स लिए। उनकी एबिलिटी थी बॉल को स्विंग करना और विकेट्स लेना। स्पेशली करंट सिचुएशंस में उनकी बॉलिंग का फियरसम बनता था, जिससे कि सामने वाले बल्लेबाज कंफ्यूज हो जाया करते थे और अपनी विकेट गवा देते थे। imran khan सिर्फ़ एक ऑलराउंडर नहीं, बल्कि एक विजनरी कैप्टन भी थे, जिन्होंने पाकिस्तान cricket को वर्ल्ड स्टेज पर लाकर खड़ा किया और उन्हीं की कप्तानी में पाकिस्तान ने कई सारे मैचेस और टूर्नामेंट्स भी जीते। तो ये थे वो ऑलराउंडर्स जिन्होंने अपने करियर में हिस्ट्री लिखी और दिखाया कि cricket सिर्फ़ एक या दो स्किल्स का नहीं, बल्कि कंप्लीट पैकेज का खेल है। आपका फेवरेट ऑलराउंडर कौन है? comment सेक्शन में ज़रूर बताएँ।